Hello students, welcome to Physics Wallah. मैं हूं तरनजोत सिंह, आपका IIT jam और CSIR net का एजुकेटर। तो कैसे हो बच्चों, क्या हाल चाल है? आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज्यादा गुड न्यूज लेके आया हूं, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी लेके आया हूं। बच्चों ये अपॉर्चुनिटी barc से रिलेटेड है, Bhabha atomic research centre, जो कि आपको पता है एक बहुत ही ज्यादा प्रीमियर फैसिलिटी है जी हमारे इंडिया की, बहुत अच्छा नामी गिरामी रिसर्च इंस्टीट्यूट है। और ये जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है बच्चों, BSc MSc दोनों जो है क्लासेस के बच्चों के लिए है। बेशक बच्चा केमिस्ट्री से हो, बेशक बच्चा फिजिक्स से हो, वो जो है इस पोस्ट के लिए जो पोस्ट निकली है साइंटिफिक ऑफिसर या टेक्निकल ऑफिसर, यहाँ पे डायरेक्ट अप्लाई कर सकता है। बच्चों BSc physics का स्टूडेंट हो, BSc chemistry का स्टूडेंट हो, या MSc physics का स्टूडेंट हो, MSc chemistry का स्टूडेंट हो, direct recruitment 2023 में barc की वो अप्लाई कर सकता है। सबसे ज्यादा अच्छी न्यूज दूं आपको तो सबसे ज्यादा अच्छी न्यूज है कि selection will be based on interview. बच्चों कोई रिटन टेस्ट नहीं होगा, इसका भी एक क्राइटेरिया है, वो भी आपको बताऊंगा। रिटन टेस्ट अभी तक नहीं अनाउंस हुआ, अभी तक जो सिलेक्शन उन्होंने लिखी है वो क्या है जी, प्योरली इंटरव्यू बेस्ड है। तो सबसे ज्यादा हमारे लिए क्या है खुशखबरी की बात, डायरेक्ट पोस्टें हैं बच्चों, डायरेक्ट गवर्नमेंट जॉब, ठीक है जी, government job plus scientific government job. तो आपको पता है तो लेवरेज जो है ये हमें मिल रही है, यहाँ पे एक हमें पॉश लाइफ मिलेगी। आओ देखते हैं जी क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, आओ देखें। तो पहले आपको कुछ barc के बारे में बता दूं। Bhabha atomic research centre क्या है जी, एक इंडिया की प्रीमियर न्यूक्लियर रिसर्च फैसिलिटी है, आपको पता है, जिसके हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं, ट्रॉम्बे मुंबई में है, ठीक है जी। ये किन्होंने शुरू की थी जी, होमी जहांगीर बाबा जी ने शुरू किया था जी एटॉमिक एनर्जी के लिए, DAE के अंडर आता है, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंदर, ठीक है जी। 1954 में से एस्टेब्लिश किया गया मल्टी डिसिप्लिनरी रिसर्च के लिए, और ज़्यादातर किसके लिए जी, हमारे इंडिया के न्यूक्लियर प्रोग्राम के लिए। तो न्यूक्लियर जो न्यूक्लियर फिजिसिस्ट हैं, ठीक है, जो बच्चे चाहते हैं कि आप ऐसे इंस्टीट्यूट में जाके बच्चों गवर्नमेंट जॉब करो या PhD करो या फिर रिसर्च करो, तो बच्चों आपका सपना जो है वो बहुत जल्दी साकार होने वाला है, सच होने वाला है, ठीक है जी। तो सबसे अच्छी बात तो मैंने आपको बता ही दी है कि बच्चों selection is purely based on interview. MSc BSc chemistry से हो, फिजिक्स से हो, बच्चों अप्लाई कर सकते हो, एलिजिबल हो। वाह, सबसे बड़ी बात तो यही है। चलो आओ देखते हैं जी। सो यहाँ पे ये नोटिफिकेशन है जी हमारे पास। मैं आपको बता दूं कि जो एप्लीकेशन जो है हमारी स्टार्ट हुई है 24 अप्रैल को जी, ये स्टार्ट हुई है। कब स्टार्ट हुई है जी? 24 अप्रैल को जो है बच्चों यहाँ पे जो है हमारे फॉर्म्स निकले हैं, और इसकी लास्ट डेट है बच्चों भरने की 22 मई। तो 22 मई से पहले पहले इसको जो है आपने क्या कर लेना है जी, भर लेना है। 22 मई से पहले पहले इसको क्या कर लो, चुपचाप भर लो।
ठीक है जी। अब बात करते हैं कि कौन कौन सी पोस्ट हैं यहाँ पे जिनके लिए हम अप्लाई कर सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पे 3 पोस्ट हैं। एक का नाम है जी टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट, एक है जी साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट और तीसरी है जी टेक्नीशियन बी की पोस्ट। मैं आपको बता दूं जो बच्चे एमएससी केमिस्ट्री हैं या एमएससी फिजिक्स हैं वो लोग सिर्फ टेक्निकल ऑफिसर में अप्लाई कर सकते हैं, टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट पे ही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है जी, और किसी पोस्ट पे अप्लाई नहीं कर सकते। ये जो साइंटिफिक बच्चों साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट है ये किसी और होम साइंस वालों बच्चों के लिए है, ठीक है जी। और बच्चों मैं बीएससी फिजिक्स और बीएससी केमिस्ट्री वाले बच्चों के लिए बात कर रहा था, तो बच्चों ये है वो ट्रेनिंग स्कीम है वो आप लोगों के लिए। ट्रेनिंग स्कीम में आपको क्या किया जाएगा जी, आपको स्टाइपेंड मिलेगा। वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं, सबसे ज़्यादा बात तो वैकेंसीज की है, तो इसमें भी 2 कैटेगरीज हैं, उनको आगे समझेंगे, ठीक है जी। अब बात करें सैलरी पे की, तो एक टेक्निकल ऑफिसर कितना कमाता है, जो क्योंकि सबको यही होता है कि हमें गवर्नमेंट जॉब है तो हमें सैलरी कितनी मिलेगी। आओ देखते हैं जी, सैलरी की बात करें अगर तो यहाँ पे बच्चों एंट्री पे जो है आपकी 56,100, ये बेस पे है आपकी, क्या है जी, बेस पे। इसके बाद जो आपको टीए मिलता है, एचआरए मिलता है, वो अलग मिलता है, तो सब कुछ मिला मिलू के अच्छी सैलरी बन जाएगी आपकी, ठीक है जी। I hope 70 plus तक चले जाए शायद, एचआरए डीए वगैरह सब कुछ मिला के, तो बहुत ही अच्छी सैलरी रहने वाली है टेक्निकल ऑफिसर की। कौन बच्चे एलिजिबल हैं? एमएससी फिजिक्स या एमएससी केमिस्ट्री के बच्चे डायरेक्ट एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए, ठीक है जी। कोई रिटन टेस्ट नहीं है, इंटरव्यू बेस्ड सिलेक्शन है डायरेक्ट, ठीक है जी। अब बात कर लें तो यहाँ ये जो ट्रेनिंग स्कीम है ये बीएससी केमिस्ट्री और बीएससी फिजिक्स के बच्चों के लिए है, ठीक है जी। फर्स्ट ईयर में यहाँ पे आपको स्टाइपेंड मिलेगा, ठीक है जी। आप एक साल वहां ट्रेनिंग करोगे, फिर वहीं पे आपकी सिलेक्शन हो जाएगी, या 2 साल आप ट्रेनिंग करोगे। इवन आपको जो स्टाइपेंड मिलेगा वो है जी 24,000 रुपीज आपको स्टाइपेंड मिलेगा वहां पे। तो बहुत होता है यार, बच्चा नया बीएससी करके बच्चा गया 24,000, उसको गवर्नमेंट जो है इतनी अच्छी इंस्टीट्यूट वहां पे उसको जो है ट्रेनिंग करने का मौका मिल रहा, तो बहुत अच्छी ये क्या होती है जी, अपॉर्चुनिटी होती है, ठीक है जी। तो कुछ इस तरह से जो है बीएससी केमिस्ट्री और बीएससी फिजिक्स वाले बच्चे यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और एमएससी केमिस्ट्री और एमएससी फिजिक्स वाले बच्चे टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट पे जाके फटाफट अप्लाई कर दें। सेम बच्चों 22 मई तक पोर्टल खुला है, फटाफट जाके भर दो। अब बात करते हैं जी कि टेक्निकल ऑफिसर की पोस्टें हैं कितनी, direct recruitment इन्होंने लिखी हुई है। बात करें केमिस्ट्री की तो बच्चों एससी के लिए 1 सीट है, ओबीसी के लिए 3, अनरिजर्व्ड के लिए 5, टोटल एमएससी केमिस्ट्री के लिए बच्चों कितनी सीट्स हैं हमारे पास, 9 सीट्स।
ठीक है जी, 9 सीट्स एमएससी केमिस्ट्री के लिए। फिजिक्स के लिए अगर बात करें तो फिजिक्स वालों को बच्चों प्रॉफिट है, 14 सीटें हैं आपके पास। आपकी 2 जो है बच्चों हमारे पास एससी सीट्स हैं, 4 ओबीसी हैं, 7 बच्चों अनरिजर्व्ड हैं, टोटल 14 सीटें एमएससी फिजिक्स वाले जो हैं एलिजिबल हैं, 14 सीटें बच्चों। बट एक क्राइटेरिया और है कि आपके मिनिमम 60% नंबर होने चाहिए आपकी मास्टर्स में। आपकी मास्टर्स में बेशक आप एमएससी फिजिक्स हो, एमएससी केमिस्ट्री हो, आपके 60% मार्क्स जो हैं वो मिनिमम होने चाहिए, सो that आप इस पोस्ट को क्या कर सको जी, आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो जाओ। ठीक है, तो टेक्निकल ऑफिसर की ये पोस्ट है। आओ समझते हैं आगे। तो बात करें जी यहाँ पे, अब ये तो सारी कैटेगरीज हैं पीडब्ल्यूडी वाइज। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। साइंटिफिक असिस्टेंट की मैं आपको बता रहा था कि एमएससी बीएससी फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों के लिए नहीं है। ये बच्चों निकली है food technology, home science and nutrition वाले बच्चों के लिए। तो जो भी अगर मेरी वीडियो देख रहा है कोई होम साइंस का बच्चा या फूड टेक्नोलॉजी या न्यूट्रिशन का बच्चा, तो बच्चों यहाँ पे 7 सीटें हैं टोटल, जो अगर आपने अपनी एमएससी या मास्टर्स की हुई है तो आप डायरेक्ट साइंटिफिक असिस्टेंस के लिए जो है अप्लाई कर सकते हो। ठीक है जी, आओ आगे बढ़े। तो आपको बता दूं अब यहाँ पे कैटेगरी, अब मैंने आपको बताया था कि स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग में भी कैटेगरी 2 है। ये कौन से बच्चे हैं? बीएससी फिजिक्स, बीएससी केमिस्ट्री वाले। एमएससी फिजिक्स और एमएससी केमिस्ट्री के लिए टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट है, ठीक है जी। और बीएससी फिजिक्स और बीएससी केमिस्ट्री के लिए जो पोस्ट है वो कौन सी है जी हमारे पास? ट्रेनिंग स्कीम है जी, उनकी स्टाइपेंडरी पोस्ट है, ठीक है जी। बात करें सबसे पहले, अगर हम बात करें केमिस्ट्री की, चलो बात कर लेते हैं कौन कौन बच्चा एलिजिबल है। बीएससी केमिस्ट्री वाले बच्चे एलिजिबल हैं, या बीएससी फिजिक्स जिन्होंने जिनकी क्या रहती है, जिनकी बीएससी नॉन मेडिकल रहती है ना, जिसमें केमिस्ट्री, मैथ्स और फिजिक्स सब रहता है, वो भी क्या है, एलिजिबल है, ठीक है। क्राइटेरिया वही 60% नंबर आपकी बैचलर्स में आपके पास होने चाहिए। केमिस्ट्री की पोस्टें अगर सुन लोगे तो बच्चों हैरान हो जाओगे। बीएससी केमिस्ट्री वालों अपॉर्चुनिटी, बीएससी फिजिक्स वालों अपॉर्चुनिटी, पोस्टें सुन लो अपनी। तो पोस्टें हैं बच्चों केमिस्ट्री के लिए अगर बता दूं सो 169 पोस्टें बच्चों केमिस्ट्री के लिए 169, और बीएससी फिजिक्स वालों के लिए बच्चों 117, 117 पोस्टें। 24,000 रुपया स्टाइपेंड है बच्चों, ये भी आप सुन लो। तो बीएससी फिजिक्स 117 पोस्टें, बीएससी फिजिक्स वाले जो जिनके 60% है अपनी बैचलर्स के वो एलिजिबल हैं, ठीक है जी। बीएससी केमिस्ट्री जिनके 60% है अपनी बैचलर्स में वो भी एलिजिबल है। 169 पोस्टें for chemistry, 117 post for physics. तो यहाँ पे देखो कितनी ज्यादा गोल्डन अपॉर्चुनिटी जो है हमें barc ने दी है, ठीक है जी। तो और भी स्ट्रीम्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, मैकेनिकल है, मेटलर्जी है, सिविल है। आओ आगे बढ़ते हैं जी। तो ये पीडब्ल्यूडी वाला सारा था। कैटेगरी 2 के लिए जो है ये जो है हमारी ये प्लम्बर, वेल्डिंग, ये जो है अपना क्या बोलते हैं मेसन, इलेक्ट्रीशियन, ये उनकी पोस्ट है। चलो जी आगे बढ़े। तो यहाँ पे बच्चों अब आगे बात करें अगर हम, तो direct recruitment है, ठीक है जी। एज क्राइटेरिया की अगर बात करें, एज क्राइटेरिया की टेक्निकल ऑफिसर की जो है मिनिमम एज बच्चों और मैक्सिमम एज, मिनिमम एज और मैक्सिमम एज की अगर बात करें यहाँ पे टेक्निकल ऑफिसर वो बच्चे जिन्होंने क्या की है जी, एमएससी केमिस्ट्री, एमएससी फिजिक्स की है, उनकी मिनिमम एज 18 साल, मैक्सिमम एज बच्चों 35 इयर्स तक होनी चाहिए, 35 ईयर्स से कम होनी चाहिए, ठीक है जी, 35 ईयर्स से कम होनी चाहिए, 35 वाला भी चल जाएगा, ठीक है जी। तो जो बच्चे भी 1988 में पैदा हुए हैं और 2005 तक जो पैदा हुए हैं वो सब जो हैं एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए। और टेक्निकल और जो हमारे बीएससी वाले बच्चे हैं उनके लिए, जिनकी पोस्ट क्या है जी हमारे पास क्या बोलते हैं, कैटेगरी स्टाइपेंडरी कैटेगरी ट्रेनिंग 1 के लिए जो है उनकी बच्चों मिनिमम एज 19 इयर्स होनी चाहिए, मैक्सिमम एज 24 साल। तो 24 साल से अगर आप कम हो बीएससी फिजिक्स या बीएससी केमिस्ट्री वाले बच्चों, अगर आप 24 साल से कम हो तो जाके अप्लाई करो। 35 साल से कम तो मास्टर्स के बच्चे हैं ही हैं, 35 साल वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, तो आप भी जाके फटाफट जो है यहाँ पे अप्लाई करो, ठीक है जी। बाकी अगर आपके पास कैटेगरी है, अगर ओबीसी एसटी, ओबीसी के लिए 3 इयर्स ऑफ रिलैक्सेशन है, ठीक है जी। एसटी एससी के लिए 5 इयर्स ऑफ रिलैक्सेशन है बच्चों। पीडब्ल्यूडी के लिए अनरिजर्व 10 इयर्स ऑफ रिलैक्सेशन है। ये एज रिलैक्सेशन है बच्चों, ठीक है जी। चलो जी आगे बढ़े। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, अब सिलेक्शन मेथड की अगर बात करें तो मैं आपको जो बोल रहा था मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूं। यहाँ पे लिखा है selection technical officer MSc physics MSc chemistry वाले टेक्निकल ऑफिसर वाली पोस्ट के लिए selection will be based on the basis of performance in interview, ठीक है जी, डायरेक्ट इंटरव्यू। बट एक इसमें क्या है, ट्विस्ट है छोटा सा, सुनो। In case the response is more, अगर बच्चे ज्यादा हुए, the centre reserves the right to restrict the number of candidates by conducting computer based test. तो जो सेंटर है barc, उसके पास क्या है, अथॉरिटी है, अगर बच्चे ज्यादा हो जाएं तो वो अब फिर बच्चों को क्या करेगा, शॉर्टलिस्ट करेगा सीबीटी मेथड से, कंप्यूटर बेस्ड आपको पता है टेस्ट मेथड से वो क्या करेगा, शॉर्टलिस्ट करेगा और फिर इंटरव्यू के लिए बुलाएगा, ठीक है जी। तो कुछ इस तरह से जो है हमारा सारा जो है प्रोसेस रहने वाला है। बीएससी फिजिक्स और बीएससी केमिस्ट्री वाले आप लोगों के लिए टेस्ट है, MSc physics MSc chemistry technical officer के लिए कोई टेस्ट नहीं है। बट मैं आपको बता दूं जो बच्चे स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग पे रहने वाले हैं उनके लिए बच्चों ये टेस्ट रहेगा, ठीक है जी। स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग वालों के लिए टेस्ट है, इसमें आपको मैथ, साइंस और जनरल अवेयरनेस आएगी, ठीक है जी, और सारा मेथड वगैरह सारा क्राइटेरिया सब कुछ लिखा हुआ है। ये चीज़ें जो हैं हमें देखने को मिलेंगी।
बात करें बच्चों अब यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है, तो barconlineexam.com पे आपने जाना है। कहाँ जाना है? barconlineexam.com पे आपने क्या करना है जी, जाना है। वहां जाके आपने क्या करना है जी, अप्लाई करना है। दोबारा सुन लो, barc ऑनलाइन एग्जाम इकट्ठे है सारा, कोई बीच में स्पेस नहीं है। barc ऑनलाइन एग्जाम की वेबसाइट पे आपने जाना है, barconlineexam.com आपने जाना है और वहां जाके क्या करना है जी, अप्लाई करना है। आगे बात करें जी, एग्जामिनेशन सेंटर्स जो हैं वो बहुत जगह हैं, ठीक है जी। नॉर्थ वाले बच्चों के लिए भी हैं, यहाँ पे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जैसे चंडीगढ़ में है, ठीक है जी, बड़े सारे एग्जाम सेंटर्स हैं, अगरतला, अहमदाबाद, इलाहाबाद, अमृतसर में है, ईटानगर है, बेंगलुरु है, देहरादून है, दमन है, दिल्ली है, दिसपुर है, गैंगटॉक है, हैदराबाद है, कलकत्ता है, कोहिमा, ये सब जगह क्या है, एग्जाम सेंटर्स बनेंगे, ठीक है जी। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की कि सर इस फॉर्म को भरने की फीस क्या है। तो आओ बच्चों फीस को समझ लेते हैं। फीस की अगर बात करें तो टेक्निकल ऑफिसर वाले बच्चे, एमएससी फिजिक्स, एमएससी केमिस्ट्री वालों के लिए क्या है बच्चों, 500 रुपीज क्या है जी फीस है, 500 रुपीज फीस है। अगर आपके पास कैटेगरी है एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी या आप क्या हो, विमेन कैंडिडेट हो, तो बच्चों आपकी फीस क्या है जी, एग्जेम्प्टेड। किनकी किनकी फीस लगेगी, अनरिजर्व्ड वाले मेल्स की, ठीक है जी, और इनकी फीस लगेगी 500 रुपीज। बाकी अगर आप विमेन हो, आप एससी हो, एसटी हो बच्चों, या आपके पास कैटेगरी है कोई भी मेरे प्यारे बच्चों, पीडब्ल्यूडी अगर आपके पास कैटेगरी है तो आप क्या हो, एग्जेम्प्टेड हो इस फीस से। अब बात करें साइंटिफिक असिस्टेंट्स की तो 150 रुपीज फीस है बच्चों। स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग वाले बीएससी फिजिक्स, बीएससी केमिस्ट्री वाले जो हैं, इनके फॉर्म की जो बच्चों फीस है 150 रुपया, 150 रुपीज आपके फॉर्म की फीस है। इसमें भी सेम क्राइटेरिया, अगर आप एससी कैटेगरी से हो बच्चों, आप अगर यहाँ पे एसटी कैटेगरी से हो, पीडब्ल्यूडी से हो या विमेन कैंडिडेट हो तो आपकी फीस एग्जेम्प्टेड है, विमेन्स की फीस एग्जेम्प्टेड है और एसटी, एससी और पीडब्ल्यूडी की फीस एग्जेम्प्टेड है। इसका मतलब अनरिजर्व्ड मेल्स की फीस कितनी है, 150 रुपीज। तो यही है जी सारा हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ठीक है जी। आपको बता दूं प्यारे बच्चों कि यहाँ पे लास्ट डेट जो है बच्चों 22 मई है, फटाफट जाके अप्लाई करो। All the very best. हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे बहुत ज़्यादा शाइन करें, बहुत अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट्स में जाएं, ऐसी अच्छी अच्छी पोस्टें लें। All the very best to both BSc and MSc physics and chemistry students. Bye, take care.